आप निको बांगो इलाके में मौजूदा एमएलए के घर में घुसकर आपके समर्थक आप लोग एक अब काम मरम्मत का कर रहे हैं, क्या वजह है सर? आप काफ़ी समय तक यहाँ विधायक भी रहे हैं, आपको पुराने दिन याद है?
नहीं, जब डेढ़ करोड़ का ये हाल है तो चार करोड़ का बढ़िया होना चाहिए था, ब्लैक टॉपिंग होना चाहिए था, ये नहीं हुआ।
ये चार करोड़ वाला जिनी साहब के टेन्योर में बना जरूर।
हाँ सर।
आप यहाँ से एक रोड कोम्बो तरफ ले जाना चाहते थे, उसका सर क्या कुछ? अभी आप भी भारतीय जनता पार्टी के एक सदस्य हो, आपने हाल ही में देखा होगा यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू, मुख्यमंत्री Pema Khandu यहाँ लोगुम जिनी में आए थे। दो यादव साहब ने आ, सीधा सवाल मुख्यमंत्री से भी किया था कि आ, पार्टी का उम्मीदवार इस बार कौन होने वाला है। उसमें Kento Jini साहब का नाम मुख्यमंत्री Pema Khandu ने भी, रिजिजू साहब ने भी लिया था। आपको पार्टी से क्या उम्मीदें हैं? इस बात पे मुझे एक पुरानी बात याद आती है, योमगो रिवर फेस्टिवल में भी आपसे इसी तरह का वादा कुछ किया गया था, लेकिन बाद में ऐसा नहीं हुआ था सर।
कौन उसका मालिक है, हकदार है? हमारा विधायक जो भी बनता है वो प्रॉपर्टी बनाता है।
नमस्कार, Freedom News Arunachal में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के साथ मैं हूं किरण। आज 23 जनवरी 2024 का दिन है और इस वक्त मैं खड़ा हूं वेस्ट सियांग जिले के 31 आलो ईस्ट विधानसभा क्षेत्र का पहला गांव इस दिशा में अगर हम कहें तो एई, जो कि निको बांगो इलाके में स्थित है। एई गांव में दाखिल होने वाले जो मुख्य गेट आप मेरे पीछे देख रहे हैं, मुख्य द्वार आप देख रहे हैं, ये सड़क आप देख रहे हैं। अभी इस वक्त मैं हाईवे पे खड़ा हूँ। हाईवे से यहाँ से ये जो पीएमजीएसवाई रोड जाता है, यहाँ से कुल 2.8 किलोमीटर में पड़ता है एई गांव। जैसा कि आप सभी को पता है कि विधानसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक हो चुका है और ऐसे में हर उम्मीदवारों की तरफ से अपने अपने राजनीतिक गतिविधियां तेज कर दी गई है। गौरतलब है कि निको बांगो इलाका ये 31 आलो ईस्ट विधानसभा क्षेत्र के मौजूदा विधायक Kento Jini का घर है यहाँ पे, और आज उन्हीं के घर में इस इलाके में, निको बांगो इलाके में मौजूदा विधायक Kento Jini के विरोधी उम्मीदवार पूर्व मंत्री JARKar GAMLIN के तरफ से यहाँ पे एक Social Service यहाँ पे किया जा रहा है, जिसके तहत ये जो सड़क आप देख रहे हैं, जो 2.8 किलोमीटर की दू, दूरी का जो ये सड़क है, इसकी मरम्मत आज पूर्व मंत्री JARKar GAMLin और उनके समर्थकों द्वारा इस सड़क का मरम्मत आज जो किया जाने वाला है और अं, अंदर जो है काम जो है शुरू हो चुका है। अभी हम आपको वहाँ सीधे ले जाएंगे, उसके बाद आपको वहाँ पे दिखाएंगे कि पूर्व मंत्री JARKar GAMLin और उनके समर्थक किस तरह से काम कर रहे हैं। आप हमारे साथ बने रहेगा।
आलू तो ठीक, ठीक, बढ़िया।
Mugam ba na kunam ngo.
कच्चा गई
राजनीति में खासकर चुनाव के दौरान आंकड़े काफी मायने रखते हैं। भले ही आज के इस मरम्मत कार्य के बाद गामलिन साहब के आंकड़े में बढ़ावा हो या ना हो, जिन साहब के आंकड़े में कोई घटाव हो ना हो, लेकिन एक बात तो तय है कि यही गांव के लोगों को कल से जर्जर स्थिति में मौजूद इस रोड के बदले में थोड़ी राहत मिलने वाली है। तो अभी ऐसे में मेरे साथ मौजूद है पूर्व मंत्री JARKAR GAMLIN साहब। इन्होंने इस अभियान का नाम इनके समर्थकों ने दिया है जन सेवा स्वच्छता के साथ। आइए सर से बात करते हैं। आ, सर, आपका सबसे पहले तो स्वागत है Freedom News Arunachal में। आज देखा गया कि आप निको बांगो इलाके में मौजूदा एमएलए के घर में घुसकर आपके समर्थक आप लोग एक बहुत ही नायाब काम मरम्मत का कर रहे हैं। क्या वजह है सर, क्या कुछ आ, कहना चाहेंगे आज के इस दिन?
सबसे पहले तो Freedom News Arunachal को thank you, आपने जो यहाँ आके आज जो हमारा लड़का लोग जो Social Service किया है उसको आप कवरेज कर दिया सोशल मीडिया में, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपने जैसे कहा है ये इलेक्शन का नज़दीक होने से ये सब हुआ है, नहीं हो भी सकता है सोचने वाला, मगर मैं सोचता हूँ जैसे मैं मेरा डिक्लेरेशन में भी नाइन सितंबर का अपना भाषण में भी यही कहा कि इस बार मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ पब्लिक डिमांड पे, पब्लिक की रिक्वेस्ट पे मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ। तो आज भी यहाँ अगर Social Service हो रहा है, मेरा लड़का लोग कर रहा है, तो ये है कि यहाँ का जो पब्लिक है उन्होंने सहायता मांगा है, इसीलिए ये हमारा लड़का सेकंड पेज में यहाँ आया है। अगर अगले में कोई अगर कहता है थर्ड पेज भी होगा तो हम लड़का लोग को भी यही रिक्वेस्ट करूँगा, कोई अगर कुछ कहता है अपना दुख तकलीफ अपना रास्ता के बारे में या सो बस्ती के बारे में, ज़रूर जो हम सकता है उसका Social Service और हेल्प करना है।
जी सर, यहाँ जब काम हो रहा था, मैं सुबह से यहाँ पे मौजूद हूँ। लोगों से मैंने सुना काफ़ी पुराने दिन को भी याद कर रहे थे इस रोड के बारे में भी और कुछ कुछ गांव के इलाके के बारे में भी। आप काफ़ी समय तक यहाँ विधायक भी रहे हैं, आपको पुराने दिन याद है, इस सड़क के बारे में याद है, कितना पुराना है, किस किस तरह से बना सर?
हाँ, ये जहाँ मैं खड़ा हूँ ये मेरा पहला जब दो हज़ार नौ में जब मैं विधायक बना उस समय का ये स्कीम है। तो मैं हर बस्ती में पूसी दोके से लेके यही बस्ती तक मेन रोड से डेरे तक हमने ब्लैक टॉपिंग का आ, ये स्कीम रखा था और वो कर दिया था। तो ये उस साइड में उसी का जो अवशेष है जो आज दिखा दिख रहा है, तो उसके बाद शायद मेंटेनेंस नहीं हुआ होगा, तो इसलिए ये हाल है। तो 2009-10 में ये काम हुआ था। और जहाँ यहाँ आपके हमारा जो बस्ती में डेरे का ज़रूरी है, मुझे याद है मैं अपना एक जो एमपी कैंडिडेट का साथ यहाँ आया था जब फर्स्ट टाइम 2009 में कैंपेन का दौरान इसी ऊपर में अपर में एक कच्चा डेरे में हम चढ़ा था, जहाँ से हमने भाषण दिया था। तो हमारा एमपी साहब ने भी कहा था कि हम जैसे ही एमपी बनेगा तो हम यहाँ डेरे बना देगा, मगर वो डेरे नहीं बना पाया, तो मैंने अंत में मेरे आखिरी दिनों में इसको बना दिया था। तो अभी फिर तो सेकेंड टाइम जब आया तो मैंने आ, आ, हमारा 31 आलो ईस्ट में 26 डेरे बनाए, तो उसमें से एक ये लोअर वाला डेरे भी मेरा ही समय में बना है। और जो अभी मेन रोड से जो यही बस्ती तक आया है, ये कितो सोरा का साहब का समय में पीएमजीओ सैंक्शन हुआ था, तो मेरा समय में कंप्लीट हुआ था। और इससे आगे प्रॉब्लम था ईगो, तो हमने यहाँ एक रास्ता बनाया था, मगर उस कॉन्ट्रैक्टर ने बहुत बढ़िया काम किया है, क्योंकि इसलिए मैं बढ़िया बोल रहा हूँ। उस समय मैंने डेढ़ करोड़ का सैंक्शन किया था, जो ये खेती का रास्ता सही नहीं बोल के, तो ब्लैक सो, सोइलिंग भी हुआ, ब्लैक टॉपिंग तो नहीं हुआ, सोइलिंग मेटलिंग हुआ था। तो वो रास्ता इसलिए मैं अच्छा बोल रहा हूँ। अभी रिसेंटली हम दो तीन महीना पहले वहाँ मछली मारने के लिए गया था, तो देखा है इस बार का जो एडिशनल जो चार करोड़ का काम आया है, उसको देखने से लगता है वो चार करोड़ का नहीं, जब डेढ़ करोड़ का ये हाल है तो चार करोड़ का बढ़िया होना चाहिए था, ब्लैक टॉपिंग होना चाहिए था, ये नहीं हुआ।
ये चार करोड़ वाला जिनी साहब के टेन्योर में बना जो रोड।
हाँ सही, उन्हीं का समय में बना है वो रास्ता।
अच्छा सर, आप रोड की बात कर रहे हैं तो सर आपके एक पुराने सपने के बारे में मुझे पता चला, आप यहाँ से एक रोड वहाँ कोम्बो तरफ ले जाना चाहते थे, उसका सर क्या कुछ?
हाँ, ये एक्चुअली ये जो ईगो रास्ता को मैं सीओ हेडक्वार्टर लाग बाया जिरदिन होके एक ले जाने का मैं सपना देखा था, और मैं सर्वे भी किया था। मैं एमएलए रेट से एक लाख दे के इसको जंगल कटिंग भी करवाया था। तो बाद में मेरा लास्ट पार्ट में मैंने इसका ट्वेंटी करोड़ का सेंट्रल स्कीम इस ये में हमने स्कीम डाला था, तो ऑलमोस्ट ये हुआ था, मगर किस वजह से ये इम्प्लीमेंट नहीं हुआ यह मुझे अभी जानकारी नहीं है, मगर मेरा तरफ में नाइन्टी नाइन परसेंट हो चुका था। वो दो बीस करोड़ का था, यहाँ से वो सीओ हेडक्वार्टर लाग दी बाया जिरदिन का डबल लेन सीसी पेवमेंट का प्रोविज़न हमने रखा था।
अच्छा सर, क्या विजन था उसके पीछे, उससे क्या क्या फ़ायदे हो सकते थे लोगों को सर?
इससे एक हमारा एससी साहब था तुम तो काम से, तो उनसे मेरा अच्छा ये था, उसने भी हम मुझे सजेशन दिया है कि ये अलोंग टाउन बहुत बड़ा होते जा रहा है तो इसमें बाईपास ज़रूरी है। तो हमने सोचा, हम लोगों ने प्लान किया निंगमोई वाला रास्ता जो अभी बन रहा है उसको यहाँ से कनेक्ट करके जो बाईपास अलोंग टाउन को छोड़ के मेन रोड यहाँ से वो हाईवे में ज्वाइन करने के लिए, यही हमारा प्लान था।
आ, सर, हाल ही में देखा गया कि भारतीय जनता पार्टी में जो आपकी सदस्यता थी वो रिवोक्ड हो चुका है। अभी आप भी भारतीय जनता पार्टी के एक सदस्य हो और शायद आपने हाल ही में देखा होगा यूनियन मिनिस्टर किरण रिजिजू, मुख्यमंत्री Pema Khandu यहाँ लोगुम जिनी में आए थे। दो यादव साहब ने आ, सीधा सवाल मुख्यमंत्री से भी किया था कि आ, पार्टी का उम्मीदवार इस बार कौन होने वाला है। उसमें Kento Jini साहब का नाम मुख्यमंत्री Pema Khandu ने भी, रिजिजू साहब ने भी लिया था। तो अभी आप भी भारतीय जनता पार्टी के ही सदस्य हो, तो क्या सर इससे आ, आपको पार्टी से क्या उम्मीदें हैं और क्या लोग आ, बीच में कंफ्यूज, लोगों को कुछ कंफ्यूजन होना चाहिए या नहीं चाहिए सर?
कंफ्यूजन तो होना नहीं चाहिए, जो नेता तो हमेशा जो साथ देता है उसको तो बोलता ही है, मगर पार्टी में भी टिकट एक आदमी नहीं देता है, तो उसमें बोर्ड बनता है, उसका बोर्ड मेंबर जो उसको सेलेक्ट करेगा आखिर में तो वही होगा। और बीजेपी का एक नर्म भी है कि जब यहाँ से डिस्ट्रिक्ट से अपना कॉन्स्टिट्यूंसी से जब रिकमेंड करता है, तीन कैंडिडेट को तो रिकमेंड करना ही है। अगर छः सात अप्लाई भी करता है, तीन को करना है, तो दो करता है, एक करता है, वो तो जाना ही जाना। तो इसलिए वो आखिर में जाके वहाँ ही होगा जहाँ बोर्ड, जो टिकट कमेटी का बोर्ड चाहेगा वही होगा।
इस बात पे मुझे एक पुरानी बात याद आती है, योमगो रिवर फेस्टिवल में भी आपसे इसी तरह का वादा कुछ किया गया था, लेकिन बाद में ऐसा नहीं हुआ था सर।
ये तो आपने सही कहा, उस समय भी मुझे ये कहा गया था कि ये हमारा चीफ साहब, चीफ मिनिस्टर साहब ने भी यही बात बोला था और किरण रिजिजू ने भी यही बोला था कि आप इनको विधायक बना के भेजिए, आज जो जिस पोर्टफोलियो लेके बेहतर उससे भी बेहतर वाला पोर्टफोलियो दे आगे दे, देगा बोल के हम पब्लिकली उसको अनाउंसमेंट भी हुआ था। तो ये तो हुआ नहीं, नाइनटीन में हमको टिकट किस कारण से टिकट रिकमेंड नहीं हुआ, तो हमने पार्टी लाइन में उसको पार्टी लाइन का डिसिप्लिन को रखते हुए मैं कॉन्टेस्ट नहीं किया। तो अभी इस बार फिर पब्लिक डिमांड है कि आप जैसे भी कॉन्टेस्ट करना है, तो इसलिए पब्लिक डिमांड में मैं फिर दोबारा आया हूँ, फिर थर्ड टाइम आ रहा हूँ।
सर मेरा आखिरी सवाल रहेगा, अगर आप आगे विधायक बन जाते हैं थर्टी वन आलो ईस्ट विधानसभा क्षेत्र के, सबसे प्रायोरिटी आप किसको देने वाले हैं, किस जगह पे किस फील्ड में काम शुरू करने वाले हैं, और आज के इस दिन आप यही में खड़े होके पूरे थर्टी वन आलो ईस्ट विधानसभा क्षेत्र के आम जनताओं को क्या मैसेज आप देना चाहेंगे?
ऐसे तो मेरा इनकम्प्लीट काम बहुत है, एक जो मेडिकल है तो आपको मालूम होगा ये 2014 से पहले ये जनरल हॉस्पिटल नहीं था, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल था। मगर हम जब छोटे थे तो वो जनरल हॉस्पिटल था। एक समय फिर वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में बदल गया। मगर 2014 में हमने इनको जनरल हॉस्पिटल बनाया। 2017 में इसको जोनल बनाया हमने। तो आज जो डेवलपमेंट आ रहा है वो उस कैपेसिटी पे आ रहा है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का कैपेसिटी पे नहीं है, जनरल हॉस्पिटल का कैपेसिटी में आ रहा था। जो अभी रिसेंट जो आ रहा है वो जोनल हॉस्पिटल का कैपेसिटी से आ रहा है, क्योंकि जोनल में इतना पावर है, डीएमओ का जैसे वो भी डिस्ट्रिक्ट में डीएमओ होगा, जोनल में जो सुपरिटेंडेंट होगा वही डीडीओ पावर होगा, सब कुछ वही पावर करेगा, पैसा तनख्वाह भी वही देगा। तो आप तो देखा होगा मेरा समय में ही एएनएम स्कूल खुला है और अलॉटमेंट ज़मीन का भी हमने करवाया, उसका रेवेन्यू भी हमने पेमेंट किया। शायद मेडिकल का किसी का अलॉटमेंट नहीं होगा, मगर वो एएनएम स्कूल का अलॉटमेंट ऑर्डर है। और जो अभी स्टेडियम जो मेरा समय में शुरू हुआ था, तो हमारे किसी कारणवश अपना पब्लिक के वजह से भी और सरकार का वजह से भी वो काम मेरा समय में कंप्लीट नहीं हो सका। तो आज भी वो इनकम्प्लीट है। वो इसलिए इनकम्प्लीट हो गया, एक मेन कारण तो यह था, पांच स्टेडियम सेंक्शन हुआ था मेरा समय में, तो हमने भी मांगा, तो गवर्नमेंट ने आलोंग, पासीघाट, जीरो, चिंपू और तेजू, ये पांचों को सेंक्शन किया था। तो उसको यूडी ने टेक ओवर किया था। तो मेरे यहाँ के कोई ऑर्गेनाइजेशन ये कंप्लेन करने लगा कि यूडी में स्टाफ कम है तो स्पोर्ट्स से करवाना है, तो इस वजह से फिर उसमें अटके, फिर हम लोग को यूडी से हटा के वहाँ चला गया, क्या कहते हैं, स्पोर्ट्स में। तो अभी का जो एजुकेशन मिनिस्टर था उस समय डायरेक्टर था वो यूडी का, तो वो जीरो और वो पासीघाट तो उस समय यूडी ने टेंडर कर दिया, मगर चिंपू और तेजू और आलो ये स्टेट ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ने उसको टेंडर किया, तो वो भी यूनाइटेडली कर दिया। मगर इन the mean time along वाला में थोड़ा राइट कौन उसका मालिक है, हकदार, स्टेडियम का लेके एक केस चला था, शायद आपको भी मालूम होगा, जो डीएफए और डीएसए का बीच में, तो जिसका वजह से वो थोड़ा खिंच खिंच गया। तो आज ये जो स्टेटस है वो उस समय उससे आगे हो जाना चाहिए था, मगर ये सब कारण से वो स्टेडियम भी स्लो डाउन हो गया। देखता हूँ ये सब अधूरा काम है। स्कूल में एक मैंने स्कूल बनाया था, वो भी अधूरा है, डबल स्टोरेज का वो अधूरा रह गया। ऐसे बहुत से स्कीम है, जो प्रोजेक्ट है, जो मैं चाहता था सब अधूरा रह गया। तो उससे भी मैं सोचता हूँ अगर मैं जनता अगर मुझे दोबारा यहाँ लाता है इस ये में मुकाम में कि विधायक बनाता है, तो वो सब जो अधूरा रहा, मैंने सपना जो देखा अधूरा रह, रह चुका है, उसको मैं ठीक करूँगा, कंप्लीट करूँगा। और जो ज़रूरी है रास्ता, चाहे जो बोलो या हेल्थ सेक्टर में बोलो, एजुकेशन सेक्टर में, जो भी पब्लिक डिमांड करेगा वो हम करने के लिए तैयार है। क्योंकि मैं देवान से बोल रहा हूँ, मैं जब विधायक बनता हूँ तो मैं पब्लिक के लिए बनूँगा, अपने लिए नहीं। तो इसका एक एग्जाम्पल है, हमारा विधायक जो भी बनता है वो प्रॉपर्टी बनाता है। मैं वो विधायक हूँ जो मिनिस्टर भी रह चुका हूँ, फिर भी ईटानगर में मेरा ज़मीन नहीं है, घर नहीं। मैं इलेक्शन से पहले और रेंट में रहता था, इलेक्शन का बाद बंगलो छोड़ने में भी रेंट में रहा है। अभी भी किसी के छत्र छाया में, मतलब दया में मैं रह रहा हूँ। ऐसे जो भी आज मेरा पास है वो मैं केजीबी बन के इलेक्शन नहीं लड़ने से पहले, पब्लिक लीडर नहीं बनने से पहले मेरा एज ए बिजनेसमैन बनाया हुआ है। आज एज ए लीडर हमने अपना एंगल से कोई कुछ नहीं किया। जितना आदमी बोल रहा है ये ऐसे क्या वैसे क्या, मेरा ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है। आप देखने से भी और पब्लिक को, जनता को पूछने से भी ये बताएगा।
Thank you so much sir, मुझे अपना कीमती वक्त देने के लिए। आप सभी को, आपको भी इस आगामी चुनाव के लिए और सारे गतिविधियों के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you, thank you.
Thank you, thank you.